हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 9 October 2023 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज के साथ, और फर्स्ट पेज पर भी एक इम्पोर्टेंट जो पूरी दुनिया में इवेंट हो रहा है उसी के बारे में कवर किया गया है। इजराइल और हमास के बीच में जो लड़ाई है उसके बारे में डिस्कस किया गया है। क्या इवेंट हुए उसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। इससे पहले आपको ज्योग्राफिकली कुछ चीज़ें समझनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल, रिसेंट में काफ़ी ज़्यादा इंटेंस अटैक होता है इजराइल पर, और ये अटैक किया जाता है गाज़ा पट्टी से, गाज़ा स्ट्रिप से जिसको बोल सकते हैं, जिसमें फिलिस्तान का एक इम्पोर्टेंट पार्ट रहता है। हालांकि इससे भी ज़्यादा या इससे भी ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है इनकी वेस्ट bank वाले जो एरिया है यहाँ पर। गाज़ा स्ट्रिप एक छोटा सा एरिया है और उस एरिया से लगभग 5000 के आसपास मिसाइल जो है वो अटैक किए गए इजराइल पर। हालांकि इजराइल का जो dome system, iron dome system काफ़ी अच्छा, लेकिन जब इतने ज़्यादा संख्या में मिसाइल्स आएंगे तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन डेफिनेटली होता है, जिसकी वजह से अच्छी खासी कॉजुअलिटी हुई। बहुत सारे सोल्जर, सिविलियन को कैप्चर किया गया और इस घटना में एक ग्रुप इन्वॉल्व है जिसका नाम है हमास, राइट। हमास बेसिकली क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बैक करता है आ, ईरान, और वो कहीं ना कहीं फ़िलिस्तीन के स्ट्रगल के लिए, फ़िलिस्तीन की इंडिपेंडेंस के लिए, या फ़िलिस्तीन का जो एरिया कैप्चर कर रखा है इजराइल ने, उसको रिटर्न करने के लिए ये सारी चीज़ें हुई। अब क्योंकि Israel one of the toughest enemy है, क्योंकि इजराइल को डिफीट करना ये बहुत ज़्यादा मैं ये कहूँगा कि मुश्किल है, तो इसलिए आप देखेंगे जैसे ही ये घटना होती है उसके बाद, क्योंकि न्यूटन ने जो थर्ड लॉ दिया था, एवरी रिएक्शन है इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, जब आप अटैक करेंगे तो भाई अटैक फेस करने के लिए भी रेडी रहिए। इजराइल ने उसके तुरंत बाद एयर स्ट्राइक करनी शुरू करी और बहुत सारे लोगों की डेथ हुई है, क्योंकि इजराइल को ये भी पता है कि जब एनिमी चारों तरफ हो तो एक और एरिया आता है, यहाँ पर आप देखेंगे लेबनान वाला, जहाँ पर हिजबुल्लाह, वो भी एक टेरर ग्रुप है जिसको बैक करता है ईरान, तो वहाँ पर भी अटैक हो रहा है। इवन अगर अगर आप देखेंगे ओशियन रूट्स के थ्रू एंट्री करने की कोशिश कर रहे हैं तो वहाँ पर भी इनकी नेवी एक्टिव है। ये काफ़ी सॉलिड अटैक और आने वाले टाइम में इसके सिग्निफिकेंस क्या है, इम्पैक्ट क्या पड़ेंगे उसके बारे में डिस्कस करेंगे, आ, क्योंकि ये इंडिया से भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रिलेशन है, क्योंकि बड़ी संख्या में लोग वहाँ पर काम करने के लिए जाते हैं। तो इंडियन एम्बेसी ने बेसिकली बोला कि जहाँ भी आप हैं सिक्योरिटी फोर्सेस से कांटेक्ट करिए और हर एक नागरिक को बाहर निकालने के लिए रिस्पॉन्सिबल है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। आ, कुछ न्यूज़ आ रही है कि बहुत सारे, जैसे अभी नेपाल की मिनिस्ट्री ने कंफर्म किया कि अराउंड टेन स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी डेथ हो चुकी है इस कन्फ्लिक्ट में। तो यहाँ पर नंबर बताए गए हैं, कितनी कॉजुअलिटीज़ हुई है उसके बारे में बताया गया। बाकी जो बेसिक बेसिक चीज़ें थी वो हमने यहाँ पर कवर करी, आ, क्योंकि बहुत लंबा या चौड़ा डिस्कस करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। आ, ये अटैक की टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है, और आने वाले टाइम में क्या वेस्टर्न एशिया जो थोड़ा पीसफुल या कलेक्टेड सा नज़र आ रहा था पिछले कुछ दिनों में, एक और नया इवेंट होने वाला है और एक नया कन्फ्यूजन यहाँ पर क्रिएट होने वाला है। और मिडिल ईस्ट में बहुत ज़्यादा पीस पहले भी नहीं रही है, तो अभी थोड़ी एफर्ट हुए थे, तो क्या आने वाले टाइम में फिर से यहाँ पर पीस डिस्टर्ब एक एनवायरनमेंट आप देखेंगे। आ, इंडिया, सऊदी अरेबिया, ये पूरे एरिया को क्या इसमें ओपिनियन है, क्या ऑब्जर्वेशन है, वो सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। इसके बाद हम जाएंगे टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में। Text and context page number 8 पे है और उससे पहले कुछ बेसिक सी न्यूज़ बताई गई है, जैसे एशियन गेम्स में नंबर ऑफ गोल्ड मेडल जो है वो चाइना ने 201 के आसपास जीते हैं। चाइना गोल्ड मेडल इतना क्यों जीतता है? UPSC ने बहुत पहले एक ऐसे पूछा था कि ओलंपिक में 50 गोल्ड मेडल क्या इंडिया जीत सकता है, इज इट पॉसिबल? तो डेफिनेटली इंडिया के पास पोटेंशियल है, प्रॉपर फैसिलिटी और ट्रेनिंग से वो चीज़ें हासिल की जा सकती है, लेकिन उसमें समय लगेगा, वो चीज़ें अभी नहीं होने वाली है। इसके बाद अफ़गानिस्तान में एक बहुत ही डेंजरस अर्थक्वेक आया जिसमें बहुत सारे लोगों की डेथ हुई है, आ, उसी के बारे में डिस्कस किया गया। टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट का जो मेन टॉपिक है वो है सिक्किम के अंदर फ्लैश फ्लड आई, उसके बारे में डिस्कस किया गया। ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट क्या होता है और छा, आ, क्या चुंगथांग डैम जो है उसने आ, हिमालय का फ्रेजाइल इकोसिस्टम को डैमेज किया है और आने वाले टाइम में क्या हम ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि इस तरह की घटनाक्रम ना हो, रोका जा सकता है, और एक स्टेट के रूप में सिक्किम को कितना नुकसान हुआ। ये आप बिल्डिंग्स देखेंगे, काफ़ी ये सुंदर सा नज़ारा है, लेकिन अगर आप ये वाली फोटोग्राफ देखेंगे तो आपको आइडिया लगेगा कि कितना डेंजरस था। फ्लैश फ्लड यानी बड़ी संख्या में जब बाढ़ आती है, वो अपने साथ बहुत सारी चीज़ें कैरी करके लाती है, डेब्रीज हो या फिर आ, एक तरीके से अगर हम बात करें एक पेड़ पौधों की जो जड़ है या उनके एक तरीके से डालियाँ वो क्रिएट करती है, वो क्रिएट कर देती है। मैंने पहले ही बताया था कि ये वाला जो एरिया है, हिमालयन स्टेट जितने भी हैं, ये केवल सिक्किम की बात नहीं है, चाहे लद्दाख से लेकर हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, ये थोड़ा ज़्यादा वल्नरेबल है, हिमाचल, यूके और सिक्किम। यहाँ पर क्योंकि डेवलपमेंट भी हो रहा है, जब आप डैम्स बनाएंगे, जब आप हाईवेज़ बनाएंगे, क्योंकि हिमालय एक जो है वो न्यू माउंटेन है, वो भी डेवलपिंग फेज़ के अंदर है, और अगर वल्नरेबिलिटी की बात करें तो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है। वहाँ पर जब डेवलपमेंट होता है तो वो कहीं ना कहीं उसके इकोसिस्टम को चैलेंज कर रहे हैं। और जब आप एनवायरनमेंट के साथ, ये कहा भी गया कि आप नेचर के साथ जो है छेड़खानी करेंगे तो नेचर आपको भी डिस्टर्ब करेगा, तो वो एक रिजल्ट्स है। इसके अलावा बताया गया कि अराउंड 25 लोग इसके अंदर मारे गए हैं, बहुत सारे लोग अभी भी मिसिंग है, और मैसिव फ्लड देखने को मिला ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट के अंदर 4 अक्टूबर को, right. Glacier lake outburst flood जो है वो आ, एक लार्ज लेक फॉर्म होती है, जब ग्लेशियर मेल्ट हो जाता है तो उसे एक लेक बन जाती है, और जब ये सडनली ब्रेक हो जाता है जिसमें नेचुरल डैम्स की तरह बनता है, जिसमें रॉक, सेडिमेंट और जितनी भी डेब्रीज है वो फिर रिवर्स के थ्रू बहती है। बहुत सारी रिवर, जैसे अभी आ, आपने पढ़ा होगा ब्रह्मपुत्रा की जो राइट हैंड साइड से ट्रिब्यूटरी ट्रिब्यूटरी है तिस्ता रिवर, वहाँ पर कहीं ना कहीं फ्लड देखने को मिली। Water pipeline, sewage line, around दो सौ सत्तर हाउसेज डिस्ट्रॉय हुए। आ, इसकी जो सबसे अफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट है मंगान, गंगटोक, पेक्योंग और नामची, ये ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जो सबसे ज़्यादा अफेक्टेड हुई है। क्या आने वाले टाइम में हम इसको रोक पाएंगे आ, या इसको लेकर कोई स्ट्रेटजी बनाएंगे? डेफिनेटली एक सीरियस कंसर्न। और इसके अंदर सिविलियंस के साथ साथ हमारे सोल्जर्स भी आ, कहीं ना कहीं आ, उनको भी नुकसान पहुंचा है या एक तरीके से इंजरीज हुई है। यहाँ पर ये फोटोग्राफ देखेंगे फ्लैश फ्लड में क्या होता है, और इसको साफ़ करने में बहुत समय लगेगा। अभी रिसेंट टाइम में ये फ्लैश फ्लड वाली जो घटनाक्रम है वो हिमाचल प्रदेश के अंदर बहुत ज़्यादा देखने को मिली थी। तो क्या क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट हम ऑलरेडी ऑब्जर्व कर रहे हैं, और क्या हिमालयन वल्नरेबल सिस्टम में जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का वर्ड है उसको हम कहीं ना कहीं मिस कर रहे हैं? ये इम्पोर्टेंट कंसेप्ट हो गए। इसके बाद एक छोटा सा न्यूज़ यहाँ पर कवर किया गया है रिटेल इन्फ्लेशन को लेकर। इन्फ्लेशन वाला जो टॉपिक है हम लोग आज एडिटोरियल वाले सेक्शन के अंदर डिस्कस करेंगे। Inflation, core inflation, headline inflation क्या होती है, क्या इसका ओवरऑल ऑब्जर्वेशंस होती है। बेसिकली इंडिया की रिटेल इन्फ्लेशन के बारे में डिस्कस किया गया। Retail inflation in the sense की जो ग्राउंड पर इम्पैक्ट करती है, जैसे एक सामान्य नागरिक जो चीज़ें खरीदता है वो रिटेल के अंदर आता है। होलसेल का मतलब होता है जब आप लार्ज क्वांटिटी में चीज़ें खरीदते हैं, क्योंकि जो डायरेक्टली इम्पैक्ट करती है तो वो एक बेटर ऑब्जर्वेशन प्रेजेंट करती है। इसलिए RBI भी इन्फ्लेशन को मेजर करने के लिए रिटेल इन्फ्लेशन का ही यूज़ करता है, जिसको कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स भी बोला जाता है। टारगेट रखा जाता है कि दो से चार परसेंट हो और उसमें दो परसेंट टॉलरेंस लिमिट होती है, यानी दो से छः परसेंट के बीच में होनी चाहिए। इससे ज़्यादा होगी तो वह सीरियस इन्फ्लेशन की कैटेगरी में आएगा। अभी के, क्योंकि कुछ चीज़ें हुई है, पहला इसेंशियल कमोडिटीज़, फूड आइटम्स, इनकी कीमत कम हुई, हालांकि पल्सेज या दाल की कीमत कोई कम नहीं हुई है। यहाँ पर bank ऑफ बड़ौदा के कुछ इकोनॉमिस्ट हैं, उन्होंने एनालिसिस किया है कि मंथली इंडेक्स जो है वो कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट हुआ है। उनका एक अपना एनालिसिस है, डेटा है। आ, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट होता है जब भी आप एनालिसिस देखेंगे या डेटा देखेंगे तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो नेशनल स्टैटिक स्टैटिस्टिकल ऑफिस द्वारा रिलीज़ किया जाता है, एनएसओ के द्वारा, उसका डेटा काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की अगर आप डेटा की बात करें, क्योंकि ये मंथली बेस पर आता है तो वो डेटा कैरी करना इंपॉर्टेंट नहीं है। उस डेटा के अंदर क्या एनएसओ बोल रहा है कि क्या चीज़ें रही है, क्या इम्पैक्ट पड़े, तो वो एक ऑब्जर्वेशन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर मंथ का डेटा कैरी करना इट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। इसके अलावा बताया गया क्योंकि सितंबर के अंदर प्राइस राइज हुए, लेकिन कुछ अच्छी चीज़ें हुई, जैसे टोमेटो, पोटैटो, ऑनियन के प्राइस थोड़ा कम हुए। रेशन में अनाउंसमेंट हुआ कि एलपीजी प्राइसेस जो है उसको कम कम होंगे। ये हेडलाइन इन्फ्लेशन क्या है, ये सारी चीज़ें हम डिटेल साथ डिस्कस करेंगे एडिटोरियल वाले सेक्शन में, क्योंकि वहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो RBI की लीडिंग कमेटी है जो डिसाइड करती है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होने चाहिए, तो उसके बारे में हम लोग डिटेल में वहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके बाद अगर आप नेक्स्ट पेज देखेंगे तो next page mostly political news है, पॉलिटिकल न्यूज़ ही आपको नज़र आएगी और इसमें इंडिया किस तरीके से चीज़ों को सोचता है उसके बारे में डिसाइड किया, क्योंकि गवर्नमेंट का काफ़ी हद तक अगर हम बात करें, मैंने पहले भी डिस्कस किया था कि भारत में जो इस टाइम गवर्नमेंट है ये सिक्सटी फोर्टी आप कह सकते हैं या सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव भी कह सकते हैं। लार्ज लेवल पर हम लोग इसराइल के साथ थोड़ा सा बेटर कंडीशन में है एज़ कंपेयर टू फिलिस्तान। अगर आप फिलिस्तान के साथ इंडिया के हिस्टोरिकल रिलेशन को ऑब्जर्वेशन भी करेंगे तो वो सॉफ्ट डिप्लोमेसी के टाइप में आपको नज़र आएंगे। फॉर एग्जांपल वहाँ पर स्कूल्स बनाना, वहाँ पर हॉस्पिटल्स में इन्वेस्टमेंट करना, ये चीज़ें आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी एज़ कंपेयर टू इसराइल, जिसके साथ हमारे TECHNICAL एग्रीमेंट्स है, राइट। इसके बाद पेज नंबर ट्वेल्व जो है वो डिस्कस कर रहा है सबसे पहले आदित्य एल वन के बारे में। आदित्य एल वन एक इम्पोर्टेंट मिशन है और इसके बारे में पढ़ेंगे। हालांकि यहाँ पर जो डिटेल है वो करेक्शंस, सॉरी, एक तरीके से TECHNICAL डिटेल दी गई है। इसरो ने ट्रेजेक्ट्री करेक्शन किया आदित्य एल वन का। आ, जब भी कोई स्पेस मिशन के बारे में आता है तो स्पेस मिशन का ऑब्जेक्टिव क्या है ये ज़्यादा रेलिवेंट है, ना कि उसकी TECHNICAL की कितना वेट है, कितना ये सारी चीज़ें हैं। मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है आदित्य एल वन मिशन के? पहली बात, सोलर की अपर एटमॉस्फेरिक को, जिसमें क्रोमोस्फेयर और कोरोना है, इसके डायनेमिक्स को स्टडी करना, ये मेन चीज़ें हैं। फिजिक्स क्या है कोरोना की, सोलर कोरोना की, उसकी हीटिंग मैकेनिज्म क्या है, टेम्परेचर, वेलोसिटी और डेंसिटी किस तरीके से इम्पैक्ट होती है, स्पेस वेदर में क्या ड्राइवर्स है, उसकी मैग्नेटिक फील्ड टोपोलॉजी किस तरीके से इम्पैक्ट होती है, फील्ड मेजर, मेजरमेंट कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ें जो है, यानी उसके ऑब्जेक्टिव ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज़ कंपेयर टू उसके TECHNICAL डिटेल्स की कितना, कौन कौन से उसके अंदर इंस्ट्रूमेंट्स, ये सारी चीज़ें, तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो है प्रे बेस के अंदर एशियाटिक वाइल्ड डॉग, जिसको धोल भी बोला जाता है, टाइगर को एग्जिस्टेंस के बारे में क्या डिस्कस करता है उसके बारे में पढ़ेंगे। ये जो टॉपिक है इसको देखकर कभी-कभी आपको थोड़ा हंसी भी आएगी कि हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, हम कुत्तों के बारे में पढ़ रहे हैं, but this is very important, क्योंकि जिस हिसाब से UPSC डील कर रहा है, क्वेश्चनिंग कर रहा है बायोडाइवर्सिटी पर, एनवायरनमेंट पर, क्लाइमेट चेंज पर, हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है। स्टार्ट में फोटोग्राफ में आपको सिर्फ सिंपल एक डॉग या कुत्ता नज़र आएगा, बट इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, क्या इसके अंदर एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें हैं, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। बहुत लंबा चौड़ा इन्होंने छापा है, लेकिन मेन मेन पाँच चार चीज़ें हैं। पहली बात, ओवरलैपिंग हो रही है प्रे अवेलेबिलिटी की, यानी जो उनको खाने पीने की जगह चाहिए या सस्टेन करने के लिए जो लोकेशन चाहिए वो ओवरलैप कर रहे हैं। एक पर्टिकुलर एरिया से अब वो एक दूसरे से आगे निकल रहे हैं या अलग-अलग जगह पर जो है वो ट्रांसलोकेट कर रहे हैं अपने आप को। इसके साथ टाइगर्स के साथ को एग्जिस्ट करते हैं। दोनों का अगर आप बिहेवियर देखेंगे, दोनों ही कार्निवोरस स्पीसीज़ है। और ये अगर हम बात करें एशियाटिक वाइल्ड डॉग बोला जाता है धोल्स को, या डॉग्स भी आप बोल सकते हैं, लेकिन एशियाटिक वाइल्ड डॉग की अगर आप प्रेजेंस के बारे में बात करें, मानस नेशनल पार्क असम का बहुत फेमस है, बहुत पॉपुलर है स्पीसीज़ के मामले में। तो वहाँ पर एक स्टडी करी गई और स्टडी के अंदर ये बताया गया कि पहली बात तो जो इनकी पॉपुलेशन है वो लगातार कम हुई है, फ्रेगमेंटेड पॉपुलेशन है। और अराउंड अगर आप देखेंगे धोल्स ये ग्रुप्स में रहते हैं, पाँच दस के पैक्स में रहते हैं, और ये पहले पूरे सदरन और ईस्टर्न एशिया में होते थे। अब क्योंकि लगातार हैबिटेट लॉस हो रहा है, नंबर ऑफ प्रे अवेलेबिलिटी जो है कम हो रही है, प्रोसिक्यूशन हो रहा है, डीजीज आ रहे हैं, इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन यानी लगातार कंपटीशन बढ़ रहा है सर्वाइव करने के लिए। और अब ये कैटेगराइज होती है एंडेंजर्ड लिस्ट के अंदर, International Union for Conservation of Nature की रेड डेटा बुक के अंदर, जो IUCN red data list release करता है, जिसमें स्पीसीज को किस तरह का थ्रेट है, किस लेवल का थ्रेट है, वो ऑब्जर्व किया जाता है कि उसकी पॉपुलेशन कितनी है। अगर आप देखेंगे ये अगर आप nine forty nine two two five है तो उसके हिसाब से डिसाइड किया जाता है कि ये कितना चैलेंजिंग है। इसके अलावा अगर आप, आपने वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट पढ़ा होगा तो उसमें शेड्यूल्स है, शेड्यूल वन बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है स्पेसिफिक स्पीसीज़ को। आपको एक क्रॉस वेरिफिकेशन करना है कि एशियाटिक वाइल्ड डॉग को किस कैटेगरी के अंदर रखा गया है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में, लिस्ट वन में है, टू में है, थ्री में है या नहीं है, वो एक बार क्रॉस चेक करना और नीचे ज़रूर कमेंट करना। इसके बाद अगर हम बात करें आ, तो आ, वही लगभग चीज़ें बताई गई है कि किस तरह का एक आ, कैसे हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं, क्या इनका रिलेशन है रोडेंट्स, हेयर या दूसरे जो रीसस मका इस तरह की स्पीसीज़ के साथ। मेन चीज़ें जो है नंबर ऑफ पॉपुलेशन जो है इनकी कम हुई है, एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आते हैं। मेजर अगर हम देखें तो क्या रीजन्स है इनके पॉपुलेशन कम होने के पीछे और इनका रिलेशन क्या है या कोएग्जिस्ट कैसे करते हैं दूसरी स्पीसीज़ के साथ, खासकर कार्निवायरस स्पीसीज़ के साथ, उसके बारे में एक स्टडी सी ये आप कह सकते हैं। इसके बाद पेज नंबर तेरह, वर्ल्ड अफेयर, दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है उसके बारे में पढ़ेंगे।
डेफिनेटली इसराइल और हमास या इसराइल और गाज़ा पट्टी के बीच जो लड़ाई है वो आप डेफिनेटली पढ़ेंगे, आ, क्योंकि ईरान आ, इसको बैक करता है। तो ईरान के जो प्रेसिडेंट है इब्राहिम रईसी, इन्होंने फ़िलिस्तीन को सपोर्ट किया कि सेल्फ डिफेंस में आप जो करना करिए। आ, बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसको सपोर्ट किया है, सीरिया, लेबनान, इराक, जहाँ पर भी इसकी प्रेजेंस है वहाँ पर ये है। इसके बाद यहाँ पर बात होती है क्योंकि इसराइल और यूनाइटेड स्टेट के बीच में एग्रीमेंट है, अगर इसराइल पर कोई अटैक हो जाए तो यूएस की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करना। इसके अलावा जैसे ही ये होता है तो जो बाइडन जो यूएस के प्रेसिडेंट, उन्होंने शिप्स वार प्लेन जो है भेज दिए इसराइल में और म्यूनेशन भेजा जाएगा। यानी ये वार अगर एस्केलेट होता है तो ये आ, बहुत बड़ी, मैं ये कह सकता हूँ कि इन्होंने प्रॉपर प्लानिंग करी होगी, इसकी टाइमिंग बड़ी इंटरेस्टिंग है। आ, और उसके बाद आप देखें कंटिन्यू अटैक होगा आने वाले टाइम में। और यूएस ये मानता है कि ये सारी चीज़ें जो हुई है, हमास का मोटिव क्या था इस अटैक के पीछे, क्योंकि उनको ही पता है विक्ट्री तो नहीं मिलने वाली इसराइल के अगेंस्ट। विक्ट्री एक डिफरेंट टर्म होती है, आ, क्योंकि टाइमिंग दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसराइल रिसेंट टाइम में दो तीन चीज़ों से गुजरा है, उनमें से एक है, एक तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, बार बार इलेक्शंस होने और वहाँ पर लगातार अगर आप देखेंगे आ, सरकारें बदली है। इसके बाद अगर हम बात करें, अभी जी ट्वेंटी में एक चीज़ हुई थी, जी ट्वेंटी के अंदर एक एग्रीमेंट के बारे में बात हुई थी कि इंडिया यहाँ से सऊदी अरेबिया, इसराइल होते हुए यूरोप के साथ कनेक्टिविटी करनी और यूएस एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। इसमें एक और कंसर्न ये भी जताया गया कि हमास को लगता है कि अगर इसराइल और सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया बहुत फेमस है क्योंकि आ, मुस्लिम कम्युनिटी के लिए वहाँ पर फेमस प्लेसेस हैं और मक्का और मदीना जो दो इम्पोर्टेंट ये कह सकते हैं कि इस्लाम रिलीजन के जो इम्पोर्टेंट प्लेस है, वहाँ अगर उनके साथ रिलेशन अच्छे हो जाएंगे ज्यूज़ के या इसराइल के, तो वो डेफिनेटली हमास के लिए अच्छी न्यूज़ नहीं होने वाली है। अब इसमें और भी कंसर्न, ये केवल सऊदी अरेबिया या इसराइल तक सीमित नहीं है। सऊदी अरेबिया की सिक्योरिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है यूएस की, और यूएस इसको लेकर एक एग्रीमेंट भी करने वाला है। तो सऊदी अरेबिया ऐसा नहीं कि अटैक करेगा इसराइल पर, इस तरह की पॉसिबिलिटी कम है। ईरान के साथ डायरेक्ट बाउंड्री नहीं लगती तो इनडायरेक्टली वो हिजबुल्लाह या हमास के थ्रू अटैक कराने की कोशिश कर रहे हैं और टेरर अटैक ही कह सकते हैं, वॉर, कंप्लीट वॉर में जाना, उसको अटैक करना वो थोड़ा पॉसिबल नहीं होगा। रशिया भी क्योंकि वो खुद उलझा हुआ है तो उसके लिए कंसर्न है। इंडिया की जहाँ तक बात है, भारत ऐसा तो नहीं है कि वहाँ पर फोर्स भेजेगा, ये सारी चीज़ें हम लोग असिस्टेंट करेंगे, कुछ ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंट हो सकती है, मेडिकल हेल्प, एक तरीके से मेडिसिन भेजी जा सकती है, ये सारी चीज़ें हो सकती है, थोड़ा सा सॉफ्ट हेल्प हो सकती है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे इसकी टाइमिंग बड़ी इंटरेस्टिंग है और आपको ये थोड़ा सरप्राइज़ भी होगा कि ये इतनी सारी इस्लामिक कंट्री है वो इसराइल के पे ऊपर अटैक क्यों नहीं कर देती। अगर इसराइल एक टेरर एक टेरिटरी पर अटैक करता है। तो उसका आंसर ये है कि इससे पहले अरब इजराइल वॉर हो चुके हैं और इरा इजराइल एक होता है युद्ध जीतना, एक होता है डिस्ट्रॉय करता है, बहुत बड़े एरिया को डिस्ट्रॉय करता है और उसके बाद एरिया को कैप्चर भी करता है। ये चीज़ें इजिप्ट ने सबसे पहले समझी थी। ये वो कंट्री है जो सबसे पहले डिप्लोमेटिक रिलेशन सेट करे इसराइल के साथ। बहुत सारी अरबियन कंट्री ने अब इनके साथ, चाहे वो आई थिंक ओमान है और इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे, सॉरी ओमान नहीं है, यूएई और बहरीन ने इन्होंने के साथ रिलेशन एस्टेब्लिशमेंट करे, मोरक्को के साथ हो, और आने वाले टाइम में बैकडोर से सऊदी अरबिया इनके साथ भी एक तरीके से कंसल्टेशन है। तो सिचुएशंस काफ़ी डिफरेंट है, चीज़ें बदल रही है, चीज़ें डिफ़िकल्ट है, और जो पीस के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे वो अभी भी कहीं ना कहीं कंसर्न है इस पूरे रीजन को लेकर। आगे बढ़ेंगे, एडिटोरियल पेज पे जाएंगे। एडिटोरियल में क्या-क्या इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, क्या-क्या उसका पर्सपेक्टिव है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात, बात करें, दो इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है। एक है न्यूज़ क्लिक नॉन केस करके टाइटल दिया गया है, यानी जो न्यूज़ क्लिक काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आ गया है उसके बारे में बात करेंगे। एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है कह सकते हैं और इसको लेकर काफ़ी डिबेट है। इसके बाद एक है टाइट रोप वॉक करके, जो एमपीसी यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने जो डिसीजन लिया है इंटरेस्ट रेट को पोज करने के बारे में कि अभी नहीं बढ़ाएंगे, उसके बारे में डिस्कस किया गया है। जब भी आप एडिटोरियल पढ़े, मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ कि एडिटोरियल को कभी भी ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है। ब्लाइंडली फॉलो का मतलब है कि जो एडिटोरियल में जो बात बताई गई है वो परम सत्य है, क्योंकि the Hindu थोड़ा सा आपको लेफ्टिस्ट Newspaper नज़र आएगा और लेफ्टिस्ट और सरकार है राइटिस्ट, यानी दोनों अपोजिट हो गए, तो आप देखेंगे बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म नज़र आएगा गवर्नमेंट का। गवर्नमेंट का क्रिटिसिज्म करना गलत नहीं है, बट क्या होता है जब आप वन साइडेड क्रिटिसिज्म करते हैं वो UPSC के हिसाब से थोड़ा अलग लगता है, एक बैलेंस होना चाहिए। एक तरफ यहाँ पर आप देखेंगे न्यूज़ क्लिक जो केस है जिसमें दो पक्ष हैं। पहला पक्ष ये बोला जा रहा है कि जो एफआईआर लॉन्च करी गई है दिल्ली पुलिस के द्वारा न्यूज़ क्लिक के जो फाउंडर है प्रवीर, इनके अगेंस्ट, कि भाई आपने आ, कहीं ना कहीं एक सीरियस ऑफेंड किया है और इसमें जो आप कंटेंट आपने पेश किया है वो 2019 में पार्लियामेंट्री पोल्स को इम्पैक्ट करने के बारे में हो। इनके अगेंस्ट यूएपी लगाया गया है, अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट। इसके अलावा कहीं ना कहीं बताया गया कि ये आ, बहुत ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व थे जैसे चाइनीज़ फंडिंग के थ्रू फार्मर एजिटेशंस में इनका इन्वॉल्वमेंट हो, इस तरह की चीज़ जिसमें इंडिया की इमेज को चैलेंज हो। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश और बहुत सारी चीज़ों के अंदर इसमें बताया गया। हालांकि अब इसी चीज़ को क्रिटिसिज्म किया गया कि ये मीडिया के फ्रीडम के अगेंस्ट है। देखो दो चीज़ें हैं, एक तरफ देश की इंटीग्रिटी और सोवरेनिटी का क्वेश्चन उठता है, दूसरा आता है मीडिया की फ्रीडम। अब मीडिया की फ्रीडम में एक बड़ा क्वेश्चन ये भी रेज होता है कि मीडिया में की फ्रीडम का मतलब ये नहीं होता कि आपको अनलिमिटेड पावर मिलेगी, आपको जो करना करिए वो चीज़ें तो नहीं होने वाली है। तो सरकार का क्रिटिसिज्म डेफिनेटली इसमें होता है कि आप कहीं ना कहीं पावर का एक्सेस यूज़ कर रहे हैं, लेकिन मीडिया के की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि क्या इस तरह की चीज़ों में वो इन्वॉल्वमेंट है या नहीं, क्योंकि ये सीरियस कंसर्न है। अगर आप इंडिया की इंटीग्रिटी या सॉवरेनिटी को चैलेंज कर रहे हैं, क्वेश्चन कर रहे हैं, चाइनीज़ फंडिंग का एक तरीके से केस हो, या फिर अगर हम बात करें टैक्स इवोजन जो वीवो और शाओमी जैसी कंपनी उनको लेकर इनकी सपोर्ट हो। अब यहाँ पर बताया गया कि ये कहीं ना कहीं क्वाइट क्लियर नज़र आता है कि जैसे अमेरिकन बिजनेसमैन नेविल रॉय ने एक तरीके से न्यूज़ क्लिक के साथ बताया कि चाइनीज़ जो फंड है ये एक तरीके से प्रोपगेंडा की तरह यूज़ किया गया है। यूएपीए जो इम्पोज किया गया है ये डेफिनेटली एक मिसयूज़ है पावर का और चाइनीज़ कंस्पिरेसी का कोई रिलेशन नहीं है। इसके अलावा थोड़ा सा सरकार को बताया गया कि आने वाले टाइम में इलेक्शंस हो रहा है तो इस तरह की चीज़ें क्या है वो एक एजेंडा के थ्रू कर रही है नहीं कर रही है, वो सारी चीज़ें हैं। नेशनल सिक्योरिटी सेंटीमेंट्स का यूज़ करना, अंडरमाइन करना इंडिया इंडिविजुअल और मीडिया राइट्स के बारे में, यानी यहाँ पर आप देखेंगे मीडिया राइट्स के बारे में डिस्कस होगा, इंडिविजुअल्स राइट्स के बारे में डिस्कस होगा, होना चाहिए डेफिनेटली। जब आप किसी टॉपिक पर डिस्कस करते हैं तो वन साइडेड नहीं होना चाहिए, दोनों पक्ष क्या है ये आ, बहुत इंपॉर्टेंट है और रिलेवेंट है। उसी को लेकर यहाँ पर क्वेश्चन रेज किए गए कि इसकी टाइमिंग क्या है और क्या एंटी टेरर लॉज का गवर्नमेंट मिसयूज़ कर रही है, ये एक बड़ा क्वेश्चन है। खैर आगे बढ़ेंगे, जो आ, सबसे इम्पोर्टेंट है और एग्ज़ाम से डायरेक्टली रिलेटेड ये टॉपिक है, टाइट रोप वॉक करके। इसमें बताया गया कि इंटरेस्ट रेट गवर्नमेंट ने नहीं बढ़ाई है, सॉरी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने नहीं बढ़ाई है। RBI ने आ, कहीं ना कहीं कंसर्न है RBI की भी, क्या स्लो ग्रोथ की तरफ हम बढ़ रहे हैं या कुछ ना कुछ इकोनॉमिक जो ग्रोथ होनी चाहिए उसमें कुछ ना कुछ कंसर्न है। RBI की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, वो कमेटी जो डिसीजन लेती है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होने चाहिए, अलग अलग जो पॉलिसीज है जैसे रेपो रेट, रिवर्स रेपो रेट या आ, दूसरी जो आ, एक तरीके से जैसे कैश रिजर्व रेशियो हो गया, एमएसएफ हो गया, बहुत सारी जो बैंकिंग टर्म्स यूज़ होती है उनमें रेट्स में चेंज करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी यानी RBI और गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा कलेक्टिवली जो डिसीजन लिया जाता है उसके बारे में है। इसमें बताया गया कि हाई इन्फ्लेशन जो है वो डेफिनेटली एक सीरियस कंसर्न रहेगी, वो हर इकोनॉमी के लिए है और खासकर मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, ये जो वर्ड यूज़ किया गया यानी लार्ज स्केल पर जो इकोनॉमी को इम्पैक्ट करते हैं उसको बोलते हैं मैक्रो, एक होता है माइक्रो जो छोटे लेवल पर इम्पैक्ट करता है, राइट। इसके बारे में बताया गया कि पहले क्वार्टर में हेडलाइन रिटेल इन्फ्लेशन जो वो 4.63% के आसपास रही थी, RBI का प्रोजेक्शन था 4.6%। इसके अलावा प्राइस गेन होना कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के मामले में ये डेफिनेटली एक्सीलरेट हुआ अगस्त और जुलाई के अंदर, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो इन्फ्लेशनरी ट्रेंड को इंडिकेट करता है। इसके बाद इन्फ्लेशन का जो प्रोजेक्शन है वो 20 बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया गया। 20 बेसिस पॉइंट का मतलब है 0.2 परसेंट, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे 6.2 से 6.4 परसेंट हो गया। इसके बाद अगर आप इस प्रोजेक्शन के बारे में बात करेंगे तो आवरली ऑप्टिमिस्टिक नज़र आती है। टारगेट है कि भाई सितंबर के अंदर ये पाँच परसेंट के आसपास रही। अब आपको दो इंपॉर्टेंट चीज़ें पता होनी चाहिए, एक होता है कोर इन्फ्लेशन और एक होता है हेडलाइन इन्फ्लेशन। जैसे हेडलाइन इन्फ्लेशन में सारी चीज़ें आती है, हाउसिंग है, transportation, medical, electronic, food, energy, यानी आप सब चीज़ों को ऐड कर देते हैं तो उसको जब काउंट करते हैं वो होती है हेडलाइन इन्फ्लेशन। कोर इन्फ्लेशन में हाउसिंग, ट्रांसपोर्टेशन, मेडिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स ये चीज़ें काउंट करी जाती है। तो ये बेसिक डिफरेंस है जो हमें पता होना चाहिए। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर पाँच परसेंट के आसपास का टारगेट रखा गया, कहीं ना कहीं एक प्लानिंग है। हालांकि रिसेंट टाइम में RBI काफ़ी होपफुल है कि एलपीजी प्राइसेस जो है वो आ, कम होना, वेजिटेबल्स के प्राइसेस कम होना, आ, इसके अलावा जो प्रेशर है उसको कहीं ना कहीं थोड़ा सा कम करेंगे। ओपन मार्केट ऑपरेशन के बारे में जब डिस्कस करते हैं, यानी जब सिक्योरिटीज़ को सेल किया जाता है उसको बोला जाता है ओपन मार्केट ऑपरेशन। ये इन्फ्लेशन को के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर इन्फ्लेशन बढ़ रही है तो लिक्विडिटी को कैसे कम करना है, लिक्विडिटी को कैसे कंट्रोल करना है, ये सारी चीज़ें होती है। लिक्विडिटी को बढ़ाना है नहीं बढ़ाना, ये ओपन मार्केट ऑपरेशन पर डिपेंड करता है। यानी जब RBI सिक्योरिटीज़ या सेल्स को कहीं ना कहीं सेल करती है। इसके बाद अगर हम बात करें RBI की जो अनविलिंगनेस है कि ये जो इंटरेस्ट रेट इसको बढ़ाना ही नहीं है फ़िलहाल, क्योंकि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी पर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन क्या होगी ये तो आने वाले टाइम पता चलेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एनएसओज के डेटा के बारे में, इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में डेफिनेटली कंसर्न्स है, उसके मेथड्स के बारे में भी कभी-कभी क्वेश्चनिंग उठती है कि क्या एनएसओ का जो डेटा है या उसका जो मेथड है कि जीडीपी की जो रियल ग्रोथ है seven point eight percent first quarter में रही है, इसको लेकर हो। इंडिया की जीडीपी ग्रोथ आउटलुक जो है करंट फिस्कल के अकॉर्डिंग उसमें कुछ क्वेश्चंस है लेकिन वो इंक्रीज हो रही है, इस चीज़ को डिनाई नहीं किया जा सकता। इसके बाद जो RBI के गवर्नर है शक्तिकांत दास, उन्होंने एक्नॉलेज किया कि इंडिया की गुड्स एक्सपोर्ट जो है वो क्योंकि मानसून काफ़ी ज़्यादा अनइवन रहा है, अनइवन इन द सेंस कि कहीं पर मानसून बहुत लार्ज इम्पैक्ट किया, कहीं पर ड्राउट कह सकते हैं या लाइट ड्राउट है जहां पर अच्छी बारिश नहीं हुई रिक्वायरमेंट, खरोफ खरीफ शोविंग जो है थोड़ी कम हुई, खासकर ऑयल सीडिंग ऑयल सीड्स के मामले में, पल्सेस के मामले में। RBI का जो प्रोजेक्शन है ये ठीक है, रिस्क है, लेकिन 6.5 परसेंट के आसपास ग्रोथ होगी।
इंडियन करेंसी की वैल्यू कम हुई है 0.7% के आसपास अगस्त के अंदर ही। तो ये सारे चीज़ें हैं। RBI को भी, अ, कंसर्न है कि इंपोर्टिंग इन्फ्लेशन होगी, यानी जो चीज़ें हम लोग इंपोर्ट करते हैं वो अगर महंगी हो रही है, करेंसी हमारी वीक हो रही है, तो इंपोर्टिंग इन्फ्लेशन भी होगी। जैसे तेल की कीमत बढ़ गई, इधर यहाँ हमारे करेंसी की वैल्यू कम हो गई, तो ये तेल हमें और महंगा मिलेगा, और जब तेल इतना महंगा मिलेगा तो वो मार्केट के अंदर भी महंगा, महंगा हो जाएगा। तो ये सारी वल्नरेबिलिटी है और, अ, इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज़ करना यहाँ सही नहीं होगा, तो इसके बारे में RBI ने डिसीजन लिया। दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। पहला, आपके मन में एक सवाल होगा कि लीडिंग आर्टिकल्स को क्यों डिस्कस नहीं किया जा रहा। लीडिंग आर्टिकल्स को आने वाले आई थिंक 25 तारीख के बाद हम लोग एक तो जो भी इंपॉर्टेंट होगा उसको कवर करेंगे, जो रिलेवेंट होगा, नया होगा। इसमें भी अगर उससे पहले बात करें, जब भी कोई political, casteism based, religion based article आएगा जो इरिलेवेंट होगा उसमें हम डिस्कस करेंगे। और एक अक्टूबर, सॉरी, एक नवंबर के आसपास जो है हमारी प्लानिंग है कि हम UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को खासकर प्रीलिम्स के decode करें, कनेक्ट करें, अ, अपने डिस्कशन के साथ, और उसमें एक क्वेश्चन मिनिमम अगर हम बात करें, एक क्वेश्चन, अ, डिस्कस करेंगे। एक क्वेश्चन आपको एज ए होमवर्क दिया जाएगा कि आप उसमें, अ, काम करिए और उसके बाद आप आंसर करिए, डिस्कशन करिए, ताकि एक हेल्थी डिस्कशन हो। मेक श्योर करें कि, अ, एग्ज़ाम में basic understand, question paper tough आएगा इसमें डाउट नहीं है, टफनेस को कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं, उसके बारे में एक जॉइंटली हम सबका एफर्ट होगा। फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।